Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग homogeneity of space and conservation of linear momentum वाले टॉपिक को डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियोस में मैंने लैग्रांजियन इक्वेशन ऑफ मोशन की एप्लीकेशन डिस्कस की थी। अगर आपको कोई एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो चलिए हम लोग आज का अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे है होमोजिनिटी। होमोजिनिटी का क्या मतलब है? होमोजिनिटी अगर मैं स्पेस के लिए कहूँ कि स्पेस जो है आपका होमोजीनियस है, इसका मतलब है कि स्पेस आपको हर लोकेशन से, आप स्पेस में किसी भी लोकेशन पे चले जाएँ, आप देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा, एक सा दिखेगा। यहाँ भी इसका कुछ ऐसी ही मतलब है कि अगर आप किसी सिस्टम के फ्रेम ऑफ रेफरेंस को आर्बिट्रली डिस्प्लेस करते हैं, ठीक है, अपनी जगह से सिस्टम को क्या करते हैं, चेंज करते हैं, तो उसकी सिस्टम की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। या मैं सिंपल वे में कहूँ, जैसे कि ये आपका क्या है, इस तरीके से मान लीजिए ये सिस्टम है, ठीक है। इस सिस्टम के अगर आप कोऑर्डिनेट को क्या करते हैं, चेंज करते हैं, मान लीजिए अभी ये यहाँ पर है, आपने इसे डिस्प्लेस करके इसे ट्रांसफॉर्म करके कुछ ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन करी कि ये सिस्टम बिल्कुल ऐसी का ऐसे ही रहा है, बट इसके आप कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो क्या हो गए हैं, थोड़े बहुत चेंज हो गए हैं। तो इसमें आपने क्या कर दिया, इसकी पोजीशन को या इसके आपने जो है सिस्टम को ट्रांसलेशन, आर्बिट्ररी ट्रांसलेशन यहाँ पे आर्बिट्ररी चेंज कर दिया है। तो ऐसे में आपका क्या होगा, जो लैग्रांजियन है यानी कि change in Lagrangian that is delta L, ये भी क्या हो जाएगा आपका, ज़ीरो हो जाएगा। तो होमोजिनिटी का मतलब ये है। तो इसी के बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ linear momentum वाला जो है प्रूफ करके दिखाएँगे कि यहाँ पे linear momentum आपका कैसे कंजर्व रहता है। तो मैं क्या करती हूँ, एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में मान लेती हूँ कि एक स्मॉल ट्रांजिशन हो रहा है आपका आयत पार्टिकल का, ठीक है, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से हो रहा है। जैसे ये आर आई है आपका, ये चेंज हो गया किस पे, R I plus del R I पे, ठीक है। इस डेल आर आई को अब मैं यहाँ पे क्या लिख देती हूँ, एप्सिलॉन लिख देती हूँ। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, R I change to R I plus epsilon, ठीक है। तो ये क्या है आपका कांस्टेंट ऑफ स्मॉल ट्रांजिशन है। तो अब इसके लिए आगे देखिए, अगर मैं इसके लिए चेंज इन लैग्रांजियन निकालती हूँ, ठीक है, तो हमें क्या पता है लैग्रांजियन यहाँ पे किसका फंक्शन होता है। जैसे मान लीजिए मैंने आर वन, आर टू और इस तरीके से इसको क्या मान लिया, लैग्रांजियन को इन कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन मान लिया। तो यहाँ पे अगर मैं चेंज इन लैग्रांजियन निकालती हूँ यानी कि डेल एल निकालती हूँ, तो वो कितना आएगा, समीशन आ जाएगा आयत पार्टिकल के लिए, मतलब एक बार वन के लिए, एक बार टू के लिए, तो मैं डायरेक्ट इसे समीशन की फॉर्म में लिख रही हूँ यहाँ पे। तो ये आ जाएगा आपका del L by del R I और साथ में क्या आ जाएगा आपका डेल आर आई।
इस तरीके से आ जाएगा। अब ये जो है यहाँ पे डेल आर आई, इसको हमने क्या लिखना है यहाँ पे? एप्साइलेंट लिखना है। तो ये क्या आ जाएगा आपका? Epsilon summation del L by del R I, ये आ गया यहाँ पे, और ये क्या है आपका? डेल एल आर आई। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि अगर आप एक आर्बिट्ररी ट्रांजिशन यहाँ पे लेते हैं तो उसके लिए आपका लेग्रांजियन क्या होगा? ज़ीरो होगा। सो फॉर सिंस लिख दीजिए इसे, since for arbitrary translation del L equal to zero, तो ये आपका zero equal to epsilon sigma del L by del R I हो गया, इस तरीके से आ गया। अब ये एप्साइलेंट आपका इधर चले जाएगा तो ये भी क्या हो जाएगा आपका? ज़ीरो हो जाएगा। तो simple summation del L by del R I equal to क्या हो जाएगा आपका? ज़ीरो हो जाएगा। अब हम अपनी बात आ जाते हैं लेग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन पे आ जाते हैं। तो वो क्या था हमारे पास? D by D T del L by del R I dot minus del L by del R I equal to zero. ये था हमारे पास लेग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब ये डी बाई डी टी है del L by del R I dot. अब मैं इसे, अगर ये सिस्टम है, मान लीजिए अभी हमने ऊपर क्या ले रखा है, समीशन में ले रखा है, ये एक, एक वन पार्टिकल के लिए, टू पार्टिकल के लिए, थ्री पार्टिकल के लिए इस तरीके से आ जाएगा। तो मैं इसे सिंपल अभी क्या ले लेती हूँ, समीशन के फॉर्म में ले लेती हूँ। तो summation D by D T del L by del R I dot minus del L by del R I, और इसके आगे भी आपका समीशन आएगा और ये क्या हो गया आपका ज़ीरो हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए del L by del R I तो ऑलरेडी आपका क्या है, ज़ीरो है। तो summation D by D T del L by del R I minus zero equal to zero, इस तरीके से आ गया। और मैं इसे क्या करती हूँ, डी बाई डी टी को बाहर ले लेती हूँ, अंदर क्या आएगा मेरा summation del L by del R I, और ये आर आई यहाँ पे क्या था, डॉट था, del R I dot equal to zero, ये आ गया। अब आपने पढ़ा होगा कि जो लेग्रांजियन होता है वो क्या होता है आपका T minus V, that means kinetic energy minus potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी हम कैसे लिखते हैं, half M R I dot का स्क्वायर लिखते हैं, और वी को आप क्या लिख देते हैं, सिंपल मैं वी को मान लेती हूँ कि ये क्या है आपका आर का फंक्शन है। तो अगर मैं सिर्फ del L by del R I dot यहाँ पे कैलकुलेट करती हूँ तो मेरे पास कितना आता था, एम आर आई डॉट आ जाता था, इस तरीके से आ जाता था, ठीक है। तो अब मैं इसे क्या करती हूँ, यहाँ पे देखिए एम आर आई डॉट, इसको यानी कि ये क्या बन गया आपका एम वी। एम वी आपका क्या होता है, मोमेंटम होता है, एम वी इक्वल टू, और ये क्या आ गया आपका आई पार्टिकल के लिए है तो ये पी आई, यानी कि ये क्या आ गया आपका मोमेंटम आ गया। तो मैं इसे यहाँ पे रखती हूँ तो मेरे पास क्या आता है डी बाई डी टी, इसे मैं डायरेक्ट यहाँ पे पी लिख देती हूँ, यानी कि आपका मोमेंटम इक्वल टू ज़ीरो। तो ये क्या है आपका चेंज इन मोमेंटम क्या हो रहा है यहाँ पे, ज़ीरो हो रहा है, दैट मीन्स पी आपका क्या है, कांस्टेंट है। तो ये क्या है आपका? linear momentum आपका क्या हो गया? कंजर्व हो गया है यहाँ पे। तो homogeneity of space से हमारा क्या आया? Conservation of linear momentum. तो इस तरीके से homogeneity of space से हमने क्या कर दिया? linear momentum को यहाँ पे कंजर्व शो कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है यहाँ पे एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व शो करेंगे। तो तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।